आप सभी को नमस्कार मेरी तरफ से। मुझे उम्मीद है आप सब स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे। आज मैं आपको कोई वैकेंसी का अपडेट करने के लिए नहीं आया हूं, लेकिन आज की जो वीडियो है वो जितने भी जो government job की तैयारी करते हैं स्टूडेंट्स उनके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। क्योंकि देखिए क्या होता है, जब आपके पास सही जानकारी होगी तभी आप अच्छे और बुरे का परख कर पाएंगे, ठीक है। हमेशा आप देखते होंगे, चाहे आप मेरे चैनल पर वीडियो देखते होंगे, कोई वैकेंसी के अपडेट करते हैं या किसी और भी, मान लीजिए बहुत सारे टीचर हैं जो वैकेंसी अपडेट करते देखते होंगे, तो आपको नोटिफिकेशन आउट, नोटिफिकेशन आउट के बारे में आपको बतलाता होगा, है ना, कि नोटिफिकेशन क्या है आउट, इसका मतलब क्या होता है government job के मतलब। तो मैं आज आपको सिर्फ बहुत कम में एक बहुत अच्छी जानकारी देता हूं ताकि आपको सारी चीजें समझ में आए। मेरे बच्चों से क्या देखिए, नोटिफिकेशन आउट का मतलब क्या होता है। नोटिफिकेशन की हिंदी होती है अधिसूचना। ये एक ऑफिशियल अनाउंसमेंट होता है कमीशन की तरफ से। अब सब कमीशन अलग अलग नोटिफिकेशन का मतलब होता है। जैसे पहले आप समझिए, जैसे सबसे पहले मैं बता रहा हूं आपको, चर्चा कर रहा हूं मैं एसएससी की, staff selection commission. Selection commission जो है वो कभी भी नोटिफिकेशन जारी नहीं करता है वैकेंसी निकालने की, ठीक है। स्टाफ सिलेक्शन कमीशन जो है वो कभी नोटिफिकेशन नहीं जारी करता है। स्टाफ सिलेक्शन का काम क्या है पहले आप समझेंगे। जैसे कि हर साल मान लीजिए 2024 चल रहा है, तो स्टाफ सिलेक्शन कमीशन पहली जनवरी में किसी भी साल के स्टार्टिंग में ही वो सिर्फ अपना कैलेंडर जारी करता है। दो कमीशन कभी भी नोटिफिकेशन आउट नहीं करता है किसी वैकेंसी की, एक एसएससी और दूसरा UPSC, union public service commission. जैसे जो आईएएस आईपीएस वाले जो बच्चे होते हैं वो कैलेंडर जारी कर देता है, आपको बता देगा कि ये चीजें हैं, ये डेट है, ये है, इसका ये होगा, ये होगा, कभी बताएगा ये पेपर होगा, इस समय से फॉर्म भराना शुरू होगा। तो हम आपको जो बताते रहते हैं कि नोटिफिकेशन आउट होगा वैकेंसी, आप समझते हैं कि उसको फॉर्म भराना शुरू हो गया। नहीं नहीं, सो नहीं है। आप कभी भी देखेंगे नोटिफिकेशन एसएससी अलग है। अब जैसे मान लीजिए एसएससी का नोटिफिकेशन कभी भी वो जारी नहीं करता, कैलेंडर जारी करेगा, और एसएससी सिर्फ फॉर्म भराने की अधिसूचना जारी करता है। जिस दिन से वो आपको नोटिफिकेशन डाला उसी दिन से फॉर्म भराना शुरू हो जाता है। चाहे एसएससी का ले लीजिए, चाहे यूपीएससी का ले लीजिए। क्यों? क्योंकि एसएससी के जो भी डेट्स होते हैं फॉर्म भराने का या उसके एग्जाम के डेट होते हैं वो फिक्स होते हैं, कभी ना चेंज होगा। आप पिछले पांच सालों का उसका इतिहास देख लीजिए, एसएससी पांच साल से पहले तो बहुत गड़बड़ी रहती थी एसएससी में, हमेशा पेपर की डेट टलते रहता था। लेकिन पिछले पांच साल से जब कमीशन को रिन्यू किया गया है तो आप देखेंगे कि एसएससी का जो है सब कुछ टाइम टू टाइम होता है। अब 2024 की इस बारे में मैं चर्चा नहीं करूंगा क्योंकि उसके डेट्स इधर उधर हो सकते हैं चुनाव की वजह से, ठीक है। तो ये दो चीज। अब जैसे रेलवे, तो रेलवे का नोटिफिकेशन में बहुत गड़बड़ी होता है। रेलवे हमेशा चार चार पांच पांच एक एक वैकेंसी के लिए नोटिस जारी, नो, नोटिफिकेशन जारी करता है। आपको जैसे मान लीजिए अभी बहुत सारे वैकेंसी एनटीपीसी, क्या कहते हैं ग्रुप डी की, आरपीएफ की, तो नोटिफिकेशन रेलवे पांच बार जारी, पहले आपको ये जारी कर दिया कि हम वैकेंसी निकालने वाले हैं।
अप्रैल में जारी करेगा वैकेंसी वाला तो कहेगा हम अब निकाल दिए हैं, फिर वो कहेगा हम मई से फॉर्म भराना शुरू करेंगे, उसका भी आपको नोटिफिकेशन जारी कहेगा हम अगस्त सितंबर में आपको जो है सो पेपर लेंगे, उसका भी नोटिफिकेशन डालेगा। रेलवे में कई तरह के नोटिफिकेशन होते हैं। D triple S C, Delhi subordinate staff selection board, जिसे दिल्ली गवर्नमेंट के अंतर्गत जॉब लगती है, उसके भी नोटिफिकेशन का प्रोसेस यही है। समझ रहे हैं मेरी बात को? मैं क्या करूं, सब कमीशन के नोटिफिकेशन का अलग मायने होता है, समझ गए। यूपी पुलिस, उसके भी नोटिफिकेशन तीन चार लॉट में आता है कि आपका आधार कार्ड आएगा उसका भी नोटिफिकेशन आएगा, कब आपका पेपर होगा, कब वैकेंसी निकली, एक एक साल पहले जारी सूचना नोटिफिकेशन में जो यूपी गवर्नमेंट की सरकार होती है वो अपने साइट पे एक एक साल पहले दे देता है, तभी आप लोग जानते हो अच्छा 2024 में एसएससी अथी क्या कहते हैं कि यूपी पुलिस में कांस्टेबल की वैकेंसी आने वाली है, एक साल पहले जानकारी कर देता है। यूपी पुलिस में भी नोटिफिकेशन के कई प्रोसेस होते हैं, हर चीज का फॉर्म भराएगा उसका भी नोटिफिकेशन जारी करेगा, एडमिट कार्ड आएगा उसका भी नोटिफिकेशन जारी करेगा, भी फिजिकल देगा उसका भी नोटिफिकेशन, लेकिन एसएससी का जारी नहीं करता है। तो मैं हर चीज में आपको बता देता हूँ, नोटिफिकेशन आउट में लिख देता हूं, उसका मतलब ये होता है कि पूरी जानकारी मैं आपको कैलेंडर के आधार पर देता हूं, और जिस दिन किसी वैकेंसी के लिए उसी दिन से वो फॉर्म भराना शुरू हो जाता है। आई बात समझ क्लियर हो गया। ये मेरे लिए एक बहुत बड़ी आपके लिए समस्या थी कि भाई नोटिफिकेशन आउट का मतलब क्या होता है, तो मैं इस वीडियो में यही बता दिया हूं। चलिए आज के लिए इतना ही, नमस्कार, धन्यवाद।